trading में लॉस से परेशान हो चुके हो, यहाँ तक कि trading को क्विट करने का भी थॉट आ चुका है, तो क्या trading सच में इतनी कठिन है जितना उसको हम लोग सोचते हैं, या फिर सारा गेम एक माइंडसेट का है? तो टेंशन मत लो, इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ Steps बताने वाला हूँ जिसको आप फॉलो करके एक बहुत ही अच्छे profitable trader बन सकते हो। सिर्फ पाँच दिन चाहिए आपके, सिर्फ पाँच दिन। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी स्क्रीन के ऊपर।
चलो, तो क्या आप सब रेडी हो पाँच दिन में एक profitable trader बनने के लिए? ऑब्वियसली यस। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. देखो, इस वीडियो को मैंने जो डिवाइड किया है वो 5 डेज की जर्नी पे डिवाइड किया है। आप लोगों का सिर्फ 5 दिन चाहिए एक अच्छा profitable trader बनने के लिए, एक नेगेटिव पीएनएल को, एक नेगेटिव अकाउंट को पॉजिटिव में ले जाने के लिए। क्या करना है, कैसे करना है, सारा कुछ जानते हैं। स्टार्ट करते हैं हम लोग Day 1 से। पेन और नोटबुक लेके बैठ जाओ और नोट करना चालू करो एक अच्छे फॉर्मेट, और इन 5 दिन को एकदम बेहतरीन तरीके से आप लोगों को फॉलो करना है। Let's start with the day 1। Day 1 पे क्या करना है, जब भी आप लोग market पे ट्रेड्स लेते हो, डेफिनेटली हर दिन ट्रेड्स लेते हो, कभी एक ले रहे हो, कभी दो ले रहे हो, कभी तीन ले रहे हो, और किस चीज पे ले रहे हो ये भी बहुत ज्यादा मैटर करता है। लाइक मैंने किसी स्टॉक पे ट्रेड लिया है, मैंने निफ्टी 50 के इंडेक्स पे लिया है, मैंने ऑप्शन trading की है किसी स्टॉक पे, सारा कुछ मैटर करता है। तो Day 1 पे बेसिकली आपको क्या करना है, Day 1 पे you have to maintain your journal. आपको इन 5 दिन के लिए अपने journal को मेंटेन करना है। What is a journal? अपनी हर एक ट्रेड को नोट करो, अपने हर एक चीज को नोट करो ट्रेड से रिलेटेड, अपनी ट्रेड की टाइमिंग, अपने ट्रेड का स्टॉक, अगर आपने किसी स्टॉक पे ट्रेड किया है, अपने ट्रेड्स का क्वांटिटी को नोट करो, अपने ट्रेड्स की डायरेक्शन को नोट करो। What do you mean by direction? Suppose करो मैंने यहाँ से डाउन साइड की मोमेंटम का ट्रेड लिया तो मेरे को लिखना है वहां पे कि यस सेल साइड की मेरी ट्रेड थी, और अगर मैंने अप साइड का ट्रेड लिया तो मैं लिखूंगा यस अप साइड की मेरी ट्रेड थी। हर एक चीज Day 1 पे what basically you have to do, maintain your journal. तो पहला चीज आपको Day 1 पे क्या करना है, अपने journal को मेंटेन करना है। ओके, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है अपनी प्रॉफिटेबल जर्नी की ओर बढ़ने के लिए। आपको पता रहना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो market में, किस चीज की ट्रेड ले रहे हो, कहां पे ट्रेड ले रहे हो, किस डायरेक्शन की ले रहे हो, किस चीज पे ले रहे हो, ये करना क्यों जरूरी है, सारा कुछ जानेंगे आगे। बस इतना याद रखना, Day 1 पे you have to maintain a journal. ये journal आपको कंटिन्यू मेंटेन करना है Day 5 तक। ओके, तो Day 1 आई होप सबको क्लियर होगा। ज्यादा कुछ नहीं है Day 1 में, ज्यादा हेक्टिक नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ अपने journal को मेंटेन करो, हर एक चीज को नोट डाउन करो, जैसा मैंने बताया हर एक चीज अपनी ट्रेड से related. Let's go to the day 2। अब बेसिकली हमने अपने journal तो नोट कर लिया, अब Day 2 पे क्या करना है। जब भी हम लोग ट्रेड लेते हैं ना, तो बेसिकली मैंने देखा है बहुत सारे बिगनर्स, इवन मैं भी जब बिगनर था तो हम लोग क्या सबसे ज्यादा प्रॉब्लम फेस करते वो रहता है भाई Risk Management. हमारा कोई Risk Management ही नहीं रहता। सपोज करो मेरा जो एक trading अकाउंट है, मैंने 10,000 से स्टार्ट किया, मैं सिर्फ और सिर्फ 2 दिन पे पूरा 10,000 को नील कर दूंगा। लाइक मेरे को पता ही नहीं कि यार कितना रिस्क लेना है एक ट्रेड पे, कितने रिस्क के market में काम करते हैं अपन, क्या करना है, कुछ भी किसी को कोई आइडिया नहीं रहता। तो बेसिकली आपको क्या करना है Day 2 में, आपको प्रॉपरली फॉलो करना है एक Risk Management प्लान। अब Risk Management प्लान क्या रहता है, अपने रिस्क को प्री डिसाइड करना। अब मेरा अगर 10,000 का कैपिटल है तो मेरा मैक्सिमम रिस्क जो रहना चाहिए वो रहना चाहिए 400।
ठीक है। मेरा मैक्सिमम रिस्क 400 रहना चाहिए ताकि मैं 25 ट्रेड पे अगर लॉस करूं तब जाके मेरा 10,000 का कैपिटल जो है वो नील होगा। उससे पहले एटलीस्ट मेरे पास कुछ अमाउंट बचे रहेगा। और अगर मुझे पता है कि मेरा प्री डिसाइडेड रिस्क है, 400 का रिस्क है, तो मेरी साइकोलॉजी काफी बेटर रहेगी ट्रेड लेने से भी पहले, क्योंकि आई ऑलरेडी नो कि the maximum risk I am going to put on that particular trade is just 400 rupees. Okay, तो प्री डिसाइड करना है अपने रिस्क को, अपनी क्वांटिटी को प्री डिसाइड करो। जो लोग ऑप्शन trading करते हैं, मैंने बहुत लोगों को देखा है, वो लोग बेसिकली क्या करते हैं, अभी मेरे स्क्रीन के आगे, आगे आप लोगों को दिख रहा है एक बहुत ही ब्यूटीफुल सिमेट्रिकल ट्रायंगल का सेटअप। अब बेसिकली मेरे को एक बात बताओ, यहाँ पे अगर मुझे ब्रेकडाउन मिलता है तो मुझे भी दिख रहा है कि काफी अच्छा मूव एक्सपेक्टेड है, बट व्हाट इफ market ने थोड़ा सा मूव दिया और साइडवेज होकर मेरे अगेंस्ट में चला गया, still there is a chance of loss ना। तो you have to pre decide your quantity, your lot. अगर ऑप्शन trading कर रहे हो तो प्री डिसाइडेड रखो लॉट को, never ever go with more than one lot अगर आपकी रिस्क एपेटाइट उतनी नहीं है। अगर आप एक बिगिनर हो तो सिर्फ एक लॉट से ट्रेड करो, मेरी मानो, चाहे कितनी अच्छी ही ट्रेड मिले, चाहे कितना ही बेकार सेटअप पे ट्रेड करो, एटलीस्ट आपको एक लॉट पे स्टिक रहना है। अगर आपकी कैपिटल ज्यादा है, अगर आप दो लॉट के trader हो, दो लॉट से ट्रेड करने में आपकी साइकोलॉजी ठीक है तो गो विद दो लॉट, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट येस रिमेंबर दैट किसी भी पर्टिकुलर ट्रेड में आपको अचानक से अपने लॉट को इंक्रीज नहीं करना है, ये सबसे ज्यादा इफेक्ट करता है आपके कैपिटल को। बहुत सारे लोग ऐसे रहते हैं जो ट्रेड का सेटअप देख के अपनी क्वांटिटी को काफी ज्यादा इंक्रीज कर लेते हैं, ये सोच के कि इस पे तो कंफर्म मेरा टारगेट मिलेगा, और उसी चक्कर में वो लोग क्या करते हैं, बहुत बड़े लॉसेस ले लेते हैं। जहां पे हमारा रिस्क 400 रुपीज पर लॉट था, वो लोग 800 इवन 1000 रुपीज पर लॉट लेते हैं, और अगर गलती से आपका वो ट्रेड पे लॉस होता है तो आपका वो 2 से 3 ट्रेड का लॉस एक ही ट्रेड में हो जाता है। तो यस, डे टू, डे वन में हमको क्या करना है, अपने journal को मेंटेन करना है। डे टू पे हमने क्या सीखा कि भाई डे टू पे हमको क्या करना है, डे टू पे हमको करना है अपना Risk Management. Risk Management एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, Risk Management पे हमेशा ध्यान देना चाहिए। तो Risk Management को डे टू पे हम लोग रखेंगे, यानी कि आप लोग को डे वन पे अपने journal को मेंटेन करना है, अपने सारे ट्रेड्स को नोट डाउन करना है। डे टू पे you have to manage your risk, ठीक है। डे टू से Risk Management को भी थोड़ा सा ध्यान देना है। अब let's shift to the day three. Day three पे हमको क्या करना है, किस तरीके से काम करना है। अब मेरे को एक बात बताओ, हमने अपने ट्रेड्स को journal कर लिया, हमने अपने रिस्क को मैनेज करना सीखा, अब बचा क्या? तो अब हम हमारे पास बचेगा भाई setups, price action. Price action, technical analysis, हर सेम चीज होती है। तो what you have to do, अब आपको क्या करना है, अब आपको जो ट्रेड्स लेनी है वो लेनी है भाई क्वालिटी ट्रेड्स, नॉट क्वांटिटी। मैंने बहुत लोगों को देखा है, अगर आपको सेटअप नहीं मिलता तो भी वो लोग जबरदस्ती इसलिए ट्रेड करते हैं क्योंकि वो लोग market को देख रहे हैं, उनको लगता है यार market को इतनी देर से देख रहे हैं, एक घंटा हो गया, डेढ़ घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, हमने तो कोई ट्रेड नहीं ली। तो भाई अपने ऊपर प्रेशर डालने की कोई जरूरत नहीं है। Learn price action, price action को सीखो, प्राइस एक्शन को समझो, प्राइस एक्शन ही सब कुछ है। आपको कोई इंडिकेटर ऐसा जबरदस्ती काम नहीं आने वाला जो आप लोगों को बड़े बड़े ट्रेड्स थे। थोड़े बहुत इंडिकेटर सिर्फ आपको सपोर्ट कर सकते हैं, but yes with the price action. Price action के साथ साथ जो चीज चल रही है उस पर ध्यान दो, लर्न करो। ये सपोर्ट लाइन, ये रेजिस्टेंस लाइन, ये ट्रेंड लाइन, ये सारा कुछ आप लोगों को सीखना पड़ेगा। इस चीजों पे फोकस करो। Day 1 पे आपने journal मेंटेन कर लिया, Day 2 पे आपने रिस्क मैनेज करना सीख लिया ट्रेड का, Day 3 पे आपको क्या चूज करना है, quality over quantity. Quality trades पे प्रेफर करो। हो सके तो भले दिन की एक भी ट्रेड नहीं लोगे चलेगा, but at least price action basis पे अगर कोई ट्रेड मिलती है तो be happy for your stop loss also. अगर मैंने यहाँ पे मान के चलो ब्रेकडाउन पे ट्रेड लिया है और मेरा एसएल अगर यहाँ का आ रहा है और market ने थोड़ी सी मूव देके अगर मेरा एसएल हंट कर भी दिया तो I am happy with that, क्योंकि मैंने किसी प्राइस एक्शन पे ट्रेड लिया है। मैंने कोई रैंडमली यहाँ पे लाल कैंडल या फिर ग्रीन कैंडल देख के कोई अपसाइड या डाउन साइड या फिर कोई आरएसआई या फिर कुछ ऐसा इंडिकेटर लगा के कोई ट्रेड नहीं लिया मैंने, मैंने सिर्फ एक प्राइस एक्शन पे लिया। तो यस, Day 3 पे आपको बेसिकली क्या करना है, प्राइस एक्शन को सीखना है। सीखो जितना हो सके प्राइस एक्शन को सीखो, अपनी नॉलेज को स्ट्रॉन्ग करो market की। Always ready to learn something, okay. कोई भी कुछ सिखा रहा है या फिर कहीं से कोई नॉलेज गेन हो रही है, डेफिनेटली गो विद इट। अपने नॉलेज से उसको कंप्रेस करो और सीखो, अपने नॉलेज को इंक्रीज करो। Day 3 पे आपको क्या करना है, प्राइस एक्शन पे पूरा पूरा फोकस करना है। अब हमारे पास Day 3 हो गया। इवन यहां तक हम लोग ने क्या सीख लिया, अपनी ट्रेड्स को अच्छे से journal कर लिया तीनों दिन की ट्रेड्स को। Day 2 पे हमने सीखा कि Risk Management क्या होता है, ओके। Risk Management इसलिए मैंने पहले रखा है टेक्निकल से, क्योंकि लोग ट्रेड करना नहीं छोड़ते, लोग ट्रेड रोज के रोज लेते हैं। तो अभी तक आपका एटलीस्ट जो Day 2 के Day 3 तक आया हो, एटलीस्ट आपका रिस्क थोड़ा सा मैनेज हुआ है, तो आपकी Psychology थोड़ी थोड़ी इंप्रूव होगी। अब Day 3 पे हमने क्या सीखा कि प्राइस एक्शन क्या चीज होती है, Technical Analysis क्या चीज होती है और आपको किस तरीके से अपनी टेक्निकल नॉलेज को बढ़ाना है market में। अब चलो Day 3 पे हमने क्या सीखा उसको भी फटाफट से नोट डाउन कर लेते हैं हमारे एरिया पे, ओके। Day 3 पे हमने सीखा भाई technical analysis, okay. And one more thing, technical analysis और प्राइस एक्शन इज सेम, तो काफी काफी लोग इस पे कंफ्यूज होते हैं, तो मैं इसलिए दोनों लिख देता हूँ, don't be confuse in that. Price action and technical analysis is the same thing. आपको सिर्फ और सिर्फ सपोर्ट, रेजिस्टेंस, ट्रेंड लाइंस इस पे फोकस करना है, ओके। यही बेसिक चीजें, यही काम आती है, इससे ज्यादा कुछ काम नहीं आता। Never go with that RSI indicator, super trend या फिर बहुत सारी चीजें रहती है, बहुत लोग बताते हैं, वो ज्यादा काम नहीं आती। Let's move to the day 4 of the video. अब मेरे को ये बताओ, Day 3 तक हम लोग ने बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट कर लिया, अब Day 4 पे क्या बचा? अभी तो हमने प्राइस एक्शन सीख लिया, प्राइस एक्शन को फोकस कर लिया, हमने अपनी रिस्क को मैनेज करना सीख लिया, हमने हमारी ट्रेड्स को journal करना सीख लिया। अब Day 4 के लिए क्या बचा? तो द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो trading पे हमको सबसे ज्यादा काम आती है वो रहती है Psychology. हर कोई बात करता है इस चीज की, Psychology Psychology Psychology, पर आखिर ये होती क्या है? आखिर हम लोग अपनी Psychology को इंप्रूव करेंगे कैसे? लाइक like, हम लोग बोलते हैं ना पूरा trading एक माइंडसेट का गेम है, ऐसा क्यों बोलते हैं? क्योंकि देखो यार, trading अगर हम लोग कर रहे हैं, हमारी कैपिटल कितनी है, 10,000, 20,000, 1 लाख, 10 लाख।
But keep in your mind that big players are also there in the market. Market में बड़े प्लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं, उनकी कैपिटल सुनोगे ना भाई, वो आप लोग कभी इमेजिन भी नहीं कर पाओगे उतने बड़े अमाउंट से दे आर trading. तो एटलीस्ट आपको आपकी साइकोलॉजी प्रिपेयर रखनी है उस चीज़ के लिए। ओके, market में लॉसेस, सबसे पहले तीन चीज़ अपने माइंड में बिठा लो। market में सबके लॉसेस होते हैं, इवन बिग प्लेयर्स के भी लॉसेस होते हैं। तो ऐसी कोई स्ट्रेटेजी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको लॉसेस से सेव कर सके। ओके, और दूसरी चीज़ अपने माइंड में जो बिठानी है ये कि आपको हमेशा बड़े प्लेयर के डायरेक्शन पे ट्रेड लेनी है। Okay, never go against the big players. आपको कैसे पता चलेगा बड़े प्लेयर कहाँ पे अवेलेबल है? उसके लिए मैंने एक अलग से सेशन लिया था यूट्यूब पर ही, आपको ऊपर पे आई बटन पे लिंक आ रहा होगा ऑपरेटर साइकोलॉजी, उस सेशन को जाके एक बार जरूर से सुनना। उस पर मैंने अच्छे से बताया कहाँ पे बड़े प्लेयर सबसे ज्यादा एक्टिव रहते हैं। तो उस वीडियो के थ्रू आपको ये चीज पता चल जाएगी कि कहाँ पे सबसे ज्यादा बड़े प्लेयर्स रहते हैं और आपको उन्हीं के डायरेक्शन पे ट्रेड लेनी है। अब साइकोलॉजी आपको अपनी इंप्रूव कैसे करनी है? बेसिकली साइकोलॉजी इंप्रूव करने के लिए आपको क्या करना है, market को देखना है, market को समझना है। जरूरी नहीं है trading करना, market को सीखो, market को समझो, उसके बाद ट्रेड को फाइंड आउट करो, ट्रेड को प्री प्लान करो। जब market क्लोज होती है ना थ्री थर्टी के बाद, तो नेक्स्ट डे के लिए अपना प्लान रेडी रखो। लाइक यू ऑलरेडी नो कि market क्लोज हो चुकी है, अब आप उस पर टेक्निकल अपने अप्लाई कर सकते हो, अपने Technical Analysis करके ड्रॉप आउट कर दो, वहां पे छोड़ दो Technical Analysis करके और वेट करो market में आपके डायरेक्शन आने का। इवन थोड़ी सी भी जल्दबाजी market में बहुत भारी पड़ती है, ठीक है। अगर मान के चलो मेरे पास ये रेजिस्टेंस लाइन है, सपोज यहाँ से ब्रेकआउट आता है और यहाँ से market ऐसा चले गया और मेरे को अगर यहाँ पे कोई कंफर्मेशन नहीं है ब्रेकआउट का, मैंने ट्रेड प्लान कर लिया एंड सपोज करो market की जो क्लोजिंग हुई वो आके रेजिस्टेंस के नीचे कैंडल ने क्लोज किया और यहाँ से सेलिंग प्रेशर आ गया, तो यस वो मेरी गलती मानी जाएगी, वो टेक्निकल सही था मेरा, बट गलती मेरी क्यों थी? क्योंकि मैंने प्रॉपर कैंडल क्लोजिंग का वेट नहीं किया, वहां पे मैं ट्रैप हुआ। तो इन सबसे बचने के लिए आपको अपनी trading psychology the most important thing, ठीक है, trading साइकोलॉजी पे आपको अपनी काम करना पड़ेगा, साइकोलॉजी को इंप्रूव करना पड़ेगा। जहां पे ट्रेड बन रही है, जहां पे अच्छी एग्जीक्यूट होने का है वहीं पे करो, जबरदस्ती कहीं पे ट्रेड नहीं खोजनी। अगर आपका एक दिन, दो दिन, इवन तीन दिन भी without trading, no trading day जाता है तो चलेगा, अपने ऊपर प्रेशर मत डालो कि मैं market में इतना टाइम दे रहा हूं, मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया, क्या मैं एक खराब trader हूं या मुझे trading करना आता। कभी भी ये चीज याद रखना, हफ्ते में पांच दिन जब trading होती है ना तो उसमें तीन से चार दिन ऐसे ऐसे जोन रहते हैं जहां पे नो trading होती है। ये नो trading जोन है भाई ऑप्शन बायर के लिए। एंड मोस्टली मुझे पता है जितने भी मेरे भाई इस वीडियो को देख ले वो ऑप्शन बाइंग करते हैं। तो यस, यहाँ पे नो trading है, यहाँ पे जबरदस्ती की ट्रेड लेने जाओगे ना तो आपको सिर्फ थीटा डीके, थीटा डीके जिसको पता है डेफिनेटली उसको पता होगा, थीटा डीके के कारण जबरदस्ती लॉस पे जाओगे। तो यस, उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप कोई ट्रेड नहीं भी कर रहे हो तो चलेगा, but at least keep in your mind कि जहां पे अच्छी ट्रेड मिलेगी, जहां पे मेरी ट्रेड बन रही है, वहां पे मुझे ट्रेड करना है। ये तो आपके trading की बात हो गई। अब रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी साइकोलॉजी का पार्ट है। अब बोलोगे भाई रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो क्या होता है, तो एकदम शॉर्ट में बताऊं तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मतलब ये होता है कि सपोज करो मैंने इस ब्रेकडाउन पे यहाँ पे अपनी पोजीशन बनाई है और मेरा जो एस एल आ रहा है वो इस पॉइंट का आ रहा है। सपोज करो इस पॉइंट को अब मैं काउंट करता हूँ नंबर वन से, ओके, इतना जो ये डिस्टेंस है इसको मैं नंबर वन से काउंट करता हूं, तो मेरा risk to reward ratio as a beginner minimum one ratio one point five होना ही चाहिए। दैट मीन्स अगर मेरी ट्रेड यहाँ पे है और मेरा स्टॉप लॉस यहाँ पे है, इसको अगर मैं वन काउंट करता हूँ इस डिस्टेंस का तो इसका डेढ़ गुना यानी कि यहाँ तक मेरा एटलीस्ट मिनिमम टारगेट रहना ही चाहिए। एनी हाउ मेरे को इस रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो को अपनी ट्रेड पे अप्लाई करना पड़ेगा, मेरे को वेट करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप लोग जिस मैंने आप लोग को Risk Management सिखाया वहां पे मैंने आपको बताया कि चार सौ रुपए का आपको मैक्सिमम रिस्क लेना है पर लॉट। दैट सिंपली मींस कि आपका एक टारगेट भी प्री डिसाइडेड रहना चाहिए। ऐसा पता चला कि आप लोग चार सौ रुपए का रिस्क तो मैनेज कर रहे हो बट आपने प्रॉफिट दो सौ दो सौ निकल के ले रहे हो, वहां पे बाद में आप देख रहे हो कि भाई अगर होल्ड किया रहता तो वो हजार हजार रुपए के प्रॉफिट देके जाता। तो yes, keep in your mind की रिस्क रिवॉर्ड दोनों चीज होती है। Risk that means stop loss, reward that means your profit. तो आपको प्री डिसाइड रखना है, अपनी एरिया से बना के रखना है। इस चीजों को फॉलो करोगे साइकोलॉजी डेफिनेटली इंप्रूव हो जाएगी और psychology is the key in the market. आपकी जितनी अच्छी साइकोलॉजी उतने अच्छे ट्रेड्स। तो यस, आई होप Day 4 तक हम लोग आते आते हम लोग ने ये तो सीख लिया कि क्या क्या हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैं वापस से आपको बता देता हूँ, यहाँ पे पहले अपन लिख लेते हैं साइकोलॉजी। ओके, चलो साइकोलॉजी भी हमने लिख लिया। अब Day 5 बचा। Day 5 थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है। पहले Day 1 से एक बार रिवीजन करवा देता हूँ क्विक से। Day 1 में हमने क्या किया, मेंटेन योर journal. याद रखना हर एक चीज, ट्रेड, ट्रेड का लॉजिक, ट्रेड का रीजन, ट्रेड का डायरेक्शन, किस चीज पे ट्रेड लिया, किस इंडेक्स पे लिया, कौन से स्टॉक्स पे लिया, हर एक चीज को नोट डाउन करना बहुत जरूरी है। इस प्रोसेस को आपको तो इवन लाइफ टाइम फॉलो करना है जब तक ट्रेड कर रहे हो। मैंने Day 1 पे इसलिए journal मेंटेन करना चालू करवाया। Day 2 पे मैंने क्या बोला था, Day 2 पे मैंने बोला था कि Risk Management, Risk Management करना है, अपने रिस्क को मैनेज करना है पर ट्रेड पे, पर लॉट रिस्क को मैनेज करते हुए चलना है, लॉन्ग टर्म पे बहुत काम आएगा। ठीक है, ये सारी चीजें आई ऑलरेडी नो कि आप लोगों को पता होगी, बट येस मैंने इसलिए इस वीडियो को बनाया ताकि आप लोगों का माइंडसेट एक बार वापस से खुले और वापस से आपका फोकस इन चीजों पे जाए। Risk management is the key in the market. Okay, Day 3 पे आपको क्या करना है, Technical Analysis, प्राइस एक्शन। लोगों को लगता है भाई ये बहुत ईजी है, उतना ईजी नहीं है मेरे भाई। Practice, practice and practice. Market हर टाइम अलग तरीके से बिहेव करता है। मार्केट के कितने फेस आते हैं, मार्केट का एक अप ट्रेंड आता है, मार्केट का एक डाउन ट्रेंड आता है, मार्केट का एक साइडवेज आता है। एवरी टाइम मार्केट में अलग अलग चीजें काम करती है। ओके, जब भी डाउन ट्रेंड का मार्केट है तो कभी भी बाइंग साइड की ट्रेड्स को प्रेफर मत करो, डेफिनेटली थोड़ा सा मूव देगा और अगेंस्ट में चला जाएगा। अप ट्रेंड पे आप लोगों को पुट साइड यानी कि डाउन साइड की ट्रेड को प्लान नहीं करना है, थोड़ा सा नीचे आएगा और एसएल को हंट कर देगा। तो इन सब चीजों से बचना है ना, टेक्निकल पे फोकस करो। प्राइस एक्शन ही आप सबको बताएगा कि क्या डाउन ट्रेंड है, क्या अप ट्रेंड है, सारा कुछ प्राइस एक्शन से ही सीखने को मिलेगा। Day 3 पे प्राइस एक्शन सीख लिया। अब Day 4 आते आते हमको बस हमारे पास क्या बचे, साइकोलॉजी। ह्यूमन साइकोलॉजी नहीं, ये trading साइकोलॉजी है। यहाँ पे आपको पूरा वेल प्रिपेयर रहना है कि क्या कैसे करना है, किस तरीके से ट्रेड को प्लान करना है, प्री डिसाइड करना है, अपनी ट्रेड्स को प्री प्लान करके रखना है, कितना रिस्क टू रिवॉर्ड रखना है, किस तरीके से मार्केट में काम करना है।
Day one, day two, day three, day four done, पूरा अब आप लोग Day 4 तक आ चुके हो। Day 5 the last day, ये सबसे इंपॉर्टेंट डे। अब बचा क्या हमारे लिए? हमने टेक्निकल सीख लिया, हमने प्राइस एक्शन सीख लिया, हमने अपनी ट्रेड, trading Psychology इंप्रूव कर लिया, हमने अपना रिस्क मैनेज कर लिया, हमने अपना journal मेंटेन कर लिया, तो आखिर फाइनल डे में बचा क्या? तो यस, Day 5 पे ज्यादा कुछ नहीं करना, जितना भी आपने journal किया है 4 दिन पे अपनी ट्रेड्स को लिया है, analyse your trade. In short analyse your journal. अपनी journal जो बुक आपने मेंटेन की है उसको एनालाइज करो। ओके, अपने मिस्टेक्स को खोजो, जो आपके लॉस मेकिंग, इवन जो प्रॉफिट भी हुए ना आपकी ट्रेड, उसको भी, उसमें भी कहीं ना कहीं मिस्टेक मिलेगी यार। अगर आपने किसी डायरेक्शन का ट्रेड लिया, सपोज करो आपने डाउन साइड का ट्रेड लिया, बट आपने देखा कि यार मेरी जो ट्रेड थी वो इस पे मिली थी, इवन मैं यहाँ पे भी ट्रेड लेता तो चलता, या फिर इस टॉप पे भी लेता तो चलता, तो मेरी ऐसी क्या मिस्टेक थी जो मेरे को जहाँ पे मुझे 1000 रुपए बनने थे वहां मेरे सिर्फ 800 बने। तो इवन प्रॉफिट वाले ट्रेड्स में भी अपने मिस्टेक्स को फाइंड आउट करो, अपने मिस्टेक्स को एनालाइज करो, उसको इंप्रूव करने का तरीका ढूंढो। ओके, तो Day 5 में क्या करना है, सबसे पहला Day 5 में आपको करना है एनालाइज your journal. मैं फटाफट से लिख लेता हूं आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को याद रहे। स्क्रीनशॉट ले लो इस सारी चीजों का ताकि आप लोग के journal जो है एनालाइज रहे। ओके, एनालाइज कर लिया अब आपने journal, अब क्या करना है, अब आपको करना है follow your trading plan. Trade plan को फॉलो करना है। ये जो 5 दिन आपने trading प्लान बनाया ना मैंने 4 दिन का, इसको रेगुलरली फॉलो कर लो। ओके, फॉलो योर प्लान, ठीक है। ऐसा नहीं कि भाई एक दिन आपने एक हफ्ता प्लान किया, आप एक हफ्ते में थोड़ा थोड़ा ग्रो करने लगे ना, आपने सडनली छोड़ दिया कि ठीक है यार मैंने तो उस हफ्ते में काफी अच्छा कर लिया, अब मेरी आदत हो गई, अब मैं journal मेंटेन करने की जरूरत नहीं, अभी तो मेरी मिस्टेक्स कम हो गई है। नहीं, never do that, please try to understand. इन चीजों को रिपीट में करो, डेफिनेटली धीरे धीरे ग्रोथ होती है trading पे, बहुत जरूरी है इस चीज को फॉलो करना। ओके, आपने ये कर लिया, आपने एनालाइज कर लिया, आपने अपना trading प्लान को फॉलो कर लिया, अब आपके पास क्या बचा, फ्री टाइम अपना किसको देना है, market को। अभी देखो फ्री टाइम market को देना है, मतलब ये कि भाई आपके पास लिटरली दिन का 1 घंटा फ्री रहता है, लिटरली आप 1 घंटा दिन में फ्री रहते हो, फ्री टाइम अपना market को दो, एनालाइज करो चार्ट्स को, मजा आएगा। एनालाइज करो अपनी सपोर्ट रेजिस्टेंस प्री प्लान करके रखो, ड्रॉ करके रखो। इवन जिस स्टॉक पे आपको ट्रेड नहीं भी लेना है उस स्टॉक पे भी Practice करो यार, Technical Analysis की Practice करो। सपोज करो मैंने यहाँ पे मान के चलो यहाँ पे खोल के रखा है निफ्टी 50 का चार्ट, अगर सडनली मैं थोड़ा सा बैक जाता हूँ तो मुझे दिखेगा यार यहाँ का तो प्राइस एक्शन पूरा ही अलग है, अभी तो ऊपर अलग दिख रहा था, अभी मुझे फाइंड आउट करना है तो मुझे क्लियरली कट दिख रहा है कि यार यहाँ पे एक अच्छा रेजिस्टेंस एरिया है, market ने क्या किया, market ने यहाँ से रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन लिया, यहाँ से रिजेक्शन लिया, सडनली यहाँ पे जैसे ही market ओपन हुआ इसने रिजेक्शन लेके एक रीटेस्ट लेके यहाँ से फॉल दिया। अगर मेरे को ऑलरेडी प्री प्लान रहता है कि ये इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस एरिया और यहाँ पे मुझे एक एनगल्फिंग कैंडल जैसी बनती हुई दिख रही है तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे डाउन साइड की ट्रेड को प्लान करना। तो यस, Day 5 पे आपको सबसे ज्यादा क्या करना है, अपने journal को एनालाइज करना है, अपने ट्रेड प्लान को फॉलो करना है एंड अपना फ्री टाइम जो है वो market को देना है। अब day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, कंप्लीट हो चुका है। Day 6 एंड Day 7। अब Day 6 और Day 7 क्या है? फर्स्ट थिंग, Day 1 से Day 5 जो मैंने बताया वो मंडे टू फ्राइडे ही फॉलो करना, ओके। कोई भी हफ्ते के बीच से चालू नहीं करना है। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Friday हमारा Day 5 था। अब हमारे पास बचता है Day 6 and Day 7। What are they? Saturday and Sunday. इस टाइम पे क्या करना है? कुछ नहीं करना है, रिलैक्स करना है। अपनी trading पे आपने बहुत अच्छे से फोकस किया है 5 दिन पे, अपने माइंड को रिलैक्स रखो, थोड़ी बहुत Practice करो, फ्री टाइम market को दो, बट एटलीस्ट अपने माइंड को कूल डाउन करो, अपनी चीज़ों पे फोकस करो एंड यस मेडिटेशन भी कर लेना, बहुत अच्छा रहता है trading के लिए। I hope जो ये मैंने वीडियो बना के दी है आप लोगों को, जो मैंने Day 5 तक का पूरा प्लान बताया, I know एक हफ्ते 5 दिन पे कोई नेगेटिव टू पॉजिटिव पीएनएल नहीं आएगा, बट एटलीस्ट आप लोग प्रॉफिटेबल जरूर बनोगे, ठीक है। इस चीजों को फॉलो करने के बाद प्रॉफिटेबल जरूर बनोगे, गारंटी है इस चीज की। बट याद रखना, इन जो 5 दिन में आप लोगों को जो चीजें मैंने करने को कहा है उन चीजों को रेगुलरली फॉलो करना, मिस मत करना। ऐसा नहीं कि भाई एक हफ्ता फॉलो किया, 2 हफ्ता किया और रिजल्ट नहीं मिला। रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा। कंसिस्टेंट रहो, हार्डवर्क करो, मेहनत करो, डेफिनेटली रिजल्ट मिलेगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपको Technical Analysis, प्राइस एक्शन में कोई डिफिकल्टीज आती है, आपको सारी वीडियोस मेरे चैनल पे मिल जाएगी। पूरा सेक्शन है यहाँ पे stockmarket basics for beginner, वहाँ पे जाके देखो, वहाँ पे हर एक चीज मिल जाएगी। और अगर वीडियो सच में पसंद आएगी तो एक लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कोई भी डाउट्स होगा वीडियो से रिलेटेड कमेंट सेक्शन पे छोड़ देना, आपका भाई आपको कमेंट सेक्शन में डाउट को क्लियर करता हुआ दिखेगा।